अगर आप लोट के आ रहे हो तैंक यू आपके लाइस सब्सक्रिप्शिंस कमेंट्स के लिए आपके डोनेशन के लिए आपकी फुलान सपोर्ट के लिए अगर आप पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब सर्विस ही पर दीजीगा मैं आज Divine Feminines की energies में टापन करे हूँ ठीक है विल सी क्या messages है Divine Feminines के लिए ठीक है यह सेंग की कोई अपना toxic बाते आपके उपर project करे है सेंग क्या बहुत money hungry होगे हो बहुत ज्यादा ambitious होगे हो there is nothing called बहुत ज्यादा ambitious ठीक है now Divine Feminine do not इनके बातों पर पत्ता मत दिया करो ठीक है I know आप इस बात बहुत misunderstood feel कर सकते हो ठीक है पर उनके बातों के लिए आपको slowdown नहीं होना है ठीक है demotivated मत हो जाओ Divine Feminine आप लोगों ने बहुत कम समय में ही आपने रियलाइस किया है कि आप किसी के ऊपर financially rely नहीं कर सकते it's difficult to find somebody's बहुता कर सकते हो और जब बात finance की आती है तो लोगों का वैवार बदल जाता है जब financial exchanges होते हैं तो like दुनिया में बहुत से कम लोग होते हैं जैसे आपके जैसे जो दिल से एक दूसरे की help करते हैं and they genuinely take care and exactly आप पर कोई favor, कोई burden, कोई manipulation नहीं करते हैं या उसके बदले किसी चीज को पाली की expectations नहीं रखते हैं ठीक है ना बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो out of love करते हैं और उस चीज को नंगे तलवार की तरह सर की उपर लटका करके नहीं रखते हैं saying कि ओ मैंने तुम्हारे लिए क्या ना ज्यादातर जो लोग जब कोई आपके लिए थोड़ा सा भी कुछ करते हैं तो उन्हें पूरी जिंदलिया को सुनाते हैं तो आपको अपने लाइफ में ऐसे दिवाइन पेमिन आपने देखा हैं जहां पर आपको सच में हल्प की जरुवरत की अगे भी करते हैं आपको हैं प्रिसीव नहीं हुआ तो यू लॉर्ण्ट की आपको अपना खुद का देख लेना हुगा तो कहीं न कहीं यह इंसल्टिंग अएफ एक अबैंडन होने का या डिनाय किया गिया मोमिन्स कहीं न कहीं आपके भीतर की यह जो ड्राइव है ठीक है करियर पर्स्यू करने का उसे कहीं न कहीं एक्टिवेट करते इस न Areman का आप तरह की आप फैमी नहीं चाहते हूँ भुच्चे नहीं चाहते हो यह वमिटनी यह आपके Laaj N perteur जहूरर फहमिनन उसे का प्षाहत major कि It Just How To Are कि आपके पास opportunity है और आप fun loving style में you know पूरे process को enjoy करते हुए आप अपना career pursue करें there is यह trigger point यह insulting trigger points जो थे उसके वज़े से कहीं न कहीं एक force आपके energy में आगे आपके system के अंदर कि मुझे कैसे भी करके यह करना होगा क्योंकि I cannot rely on anybody else ठीक है न कहीं न कहीं वह forceful जो energy थी ठीक है आपको पता है और आपके खुदा को पता है सिर्फ की आपने कितना struggle किया है कितनी महनत लगी है आपको यहां तक आउच रहे के लिए कहीं बार आप थख जाते थे आपको रेस्ट की ज़रुए थी आपका शरी साथ नहीं दे रहा था आपको मन नहीं कर था पर फिर भी you had to be there काम के जगह पर आपको जाना पर कितने लोग आपको आगे बने से रोख र अपर आपको अपर करते हुए इस पोजिशन पो आपको मिला है जहां पर आप आप अच्छिण से सोता हो पाते हो जिसें कि ठीक है आपंधे अ इन अ कंपेर भी फाइनच टेबी जगह पूह नहीं जहां पर अपर अच्छिए की खाने की चीजों की पर आपको इंच पर नह तुम तो जादा ही अंविशिस हो गया हो तुम पैसे के लावार कुछ नहीं सूचता इस नौट तार यह उनकी खुद की टॉक्सिक सोच है जो आपके उपर प्रोजेक्ट करें जब कि यह स्टैंड कोईंस आप फंक्शन करें यू नो कि आपके एनजी में कहीनत है एक मजबूरी भी रही है इस नौट ओनली कि आप जो कर रहे हो आप उसे इंजॉई करते हो और आप अपने एक आइडेंटिटी बनाना चाहते थे वह एक चेरफुल एक एनजी थी पर साथ ने एक धक्का भी था और उस धक्के के दर्थ को आप आप एक्चुली किसी को बोल के समझाने सकते हो इन फ आपके इमिज को मिसिंटर्प्रेट करने की वह कोशिश करें विच इस वेरी टॉप्सिक इन इसल बाट डोंट लेक दाट गेट तो यू ठीक है पता मुत तो क्योंकि आप अपने अपने लाइफ में क्या एक्स्पीरियंस किया है ठीक है वह सिफ आपको पता है और आपको होने के जगह ठीक है इनके आगे अपने आसू बहाने के जगह इन्हें अपने आपको हर्ट होता हुआ देखने में अलाओ करने के जगह आपको पता है और आपको नाम खराब करने की कूशिश किया और अब यह नहीं की तरह देखने में आपका नाम खराब करने की कूशिश किया और आपका नाम खराब करने की कूशिश किया और आपका नाम खराब करने की कूशिश किया और आपका नाम खराब करने की कूशिश नहीं नहीं लोग, they have no right, like they are a fucking nobody, but they kind of indirectly, अगर आपको पर comments टो करें, आपको side-eye रहा है, or something like that, आप feel कर सकते हो, उनके energies को, and उनके thoughts को, आप सुन पाते हैं, उनके तो लेवल, you can like telepathically hear their nonsense, like you are a fucking nobody, आपको मुझे नहीं जानते हो, how dare you, तो मैं से मिरे वार में सोच रहे हो, ठीक है, आपको मन भी करता होगा, कि आप वहाँ पर एक clarity provide करो, या अपने लिए stand, you know explanation, don't, मैं कहूंगी, don't, don't waste your time, अगर ये उठकर के आपके boundaries को cross नहीं करें, like literally, आपके मुझे सामें आपके आपको तंग नहीं करें, and you really need to push them off, okay, उन्हें like reality check देकर ही, अगर आप उन्हें throw off कर सकते हो, then वो तो must है, आपको कर नहीं हो, उसकी हिलावा कोई choice नहीं है, but अगर आप इस चीज को avoid कर सकते हो, then please do avoid, okay, अपने आपको distract होने मत देए, आपको किसी को भी explanation देनी की ज़रवत नहीं है, okay, these are the same shitty people, जो आपको कभी आगे बढ़ता हुआ नहीं देखना चाहते थे, and now that उनके इतने कोशिश करने के बाद भी आप एक जगह पहुच गया हो, they can see कि आप और ही तरक्की अपने लाइफ में experience करे हो, there is more abundance coming into your life, and वो पहले जहां पर थे, आज भी कहीं न कहीं, वही पड़ी अटके पड़े हुए, so these are just hating motherfuckers, do not give पता to these people, do not give, okay, see we have the queen of pentacles, you are an amazing manifester, okay, आप जिस चीज में अपना ध्यान लगाती हो ना, उसको आप complete करना जानते हो, you are very good at whatever you do, okay, आप बहुती रहती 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 काम के साथ, okay, don't try, don't let them tell you that you are a failure, okay, you need to realize कि हो सकता है कि कुछ relationships, कुछ situations आपके लिए वक आप नहीं किया, आपको वहां से lesson मिले है, धक्के मिले है, but then, चीज़े उस तरी किसे वक आप नहीं किया जैसे आप चाहते थे, इस बात को भी recognize करो divine feminine कि the fact कि आपके पास ना सिफ opportunity थी, बर्के आप अपना 100% दे पार, आपने अपने हिस्से का किया, सामने वाले ने किया या ना किया, फिर भी the fact कि आप आप में इतनी शमता थी कि आप एक ऐसे situation को take on कर सकते थे, अपने लिए manifest कर सकते थे, work hard कर सकते थे, आपने अपने तरफ से 100% दिया है, अब आपको पता है कि आप actually क्या offer कर सकते हो या क्या qualities आप रखते हो, focus on that, क्योंकि ताली एक हाट से नहीं बचती, if those situations did not work hard doesn't mean कि आगे चल कि आप कुछ और नहीं कर सकते हो, आपको अपने बारे में बहुत कुछ पता चला, दूसरों के बारे से जादा आपको अपने बारे में इहां पता चला, that probably आपकी से ऐसे ऐसे लोग साथ थे, जो आपके उपर देर सारे बर्डन जालेते हैं, आप अकेले ही उसे रिलेशन्चिप के आगे लेकर जा रहे थे, but इस रिलेशन्चिप आपके एफट के चलते वो ठिका हुआ था, वो तब तक नहीं तूटा जब तक आपने अपने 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 इनजी विड्रौन ही ताट मींस, आप कितने स्ट्रौम परसें हो कि आप अकेले ही एक रिलेशन्चिप को आगे लेकर के जा सकते हो, जब कि अधर परसें तूटा वर्क, बैठे बैठे खा रहे थे और मोटा हो रहे थे, like they were just feeding on your energy and I don't know what the fuck they were doing, and जिन्होंने कुछ नहीं किया ना, खाली बर्तनों की तरह लेगी, MP fucking vessels they are, these people are now very angry, क्योंकि अब आपकी जो energy है उनकी तरफ invested नहीं है, और आपने सारी energy है जो आपके अपने लिए आपने इंवेस्ट किया होगा, यहां पर सिफ आप ग्रोप कर रहे हो, अपनी इच्छा से अपनी महनत से आप ग्रोफ कर रहे हो ठीक है, और वो आपको आपकी energy पर पीड नहीं कर पा रहे हैं, आपको रोख नहीं पा रहे हैं, वो उसे cash-out नहीं कर पा रहे हैं अपने लिए ठीक है ना, so do not give patta to these people, मैं आपके दिल को समझते हूं, divine आपके दिल को समझते हैं, that's more than enough, ऐसा बिलकुल भी feel मत करो, that I am misunderstood, मुझे कोई नहीं समझता है, ऐसा सोचना भी मत, आपके angels, आपके ancestors, आपके spirit guides, आपके fellow, you know, soul tribe members, आपको समझते हैं, divine समझते more than enough, आपके अपके बातों से कभी मायूस में होना, इनकी बातों से कभी मायूस में होना, there is a level, कि आपने से बहुत से लोगों ने बहुत लंगे समझतत, आपने ऐसी बहुत से काम किये हैं, जहापर आपको अपना मन मार के करना पड़ा, क्योंकि अपके पास कोईच नहीं था, आपको जताया गया था, कि आपको पास कोईच नहीं था, कि आपको उनके , पर्दों लेनी पड़ हैं, उजो जिममदारी आपको लेनी थी, आपको करनाहीं पड़ेगा, तो कहीं न कहीं आपके experience में एक force, जबरदस्ती वाला एक energy रही है जो अब जाकर के release हो रही है You're realizing, you've realized in the long run कि नहीं आपको forcefully जो आपको करना नहीं चाहते हैं, आपको करने की ज़रॉत नहीं है You can actually pursue your dream and be very happy with your life पर चाहे किसु अच्छा लगे या ना लगे आपको दूस्यों की burdens को अपने सर पे लेने की ज़रुवरत नहीं है There are a lot of people you've realized in the long run कि आप उन पर rely भी नहीं कर सकते हैं Like उन्हें ज़रुवत पढ़ता है मूँ ठाके आजाते हैं And आप उनके एक phone call एक message पे या उनके एक बर कहने से ही आपको पूछने के लिए क्या हो रहा है Can I help? Okay, कई बार आपने खुद आगे से जाते हैं But जब आपको healthy ज़रुवत पढ़ती है There are nowhere to be found Like, you call, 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 call You call, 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 call But they do nothing about it ऐसे selfish, self-centered, cynical लोगों के साथ आपका उपना बेटना हो चुका है So, कही न कही जहां पर आप relationships को enjoy करना चाहते थी आपको आपको अपनी energies को ठीक है Redirect कर लेना पड़ा अपने तरफ कि आप और अप शेड नहीं परो यह देखा जाए तो यह उनकी खुद की कर्मी ही थी जिसके वज़े से आप उनसे इतने दूर हुए है And it's not your problem कि वह अपने जिमेदारी नहीं लेते You don't need compassion from them Like seriously आपको पता है कि उनके साथ आपने क्या कैसे कैसे दिन देखने पर गया आपको ठीक है And आपको किसी को भी कुछ explanation देने की ज़रबर नहीं Okay अगर लोग आपके उपर उपर उपनी उठाने की कोशिश करते है आपको पहने की कोशिश करते है You are too money oriented this and that आप एक दिन में ऐसे नहीं बने It's not that you are money oriented You just want to see yourself in a stable place And there is nothing wrong in that आपको बिलकुल भी नहीं है यह जो toxic लोग इन्होंने materialistic चीज़ों को कुछ जादे ही M.A. दिया रखी And वो अरिष्टों को कभी उन्होंने M.A. दिया नहीं ठीक है But आप day one से आपने हमेशा इंसानियत को इंसानिक कनेक्शन को प्रकृती को आपने इन spiritual You know Emotional parts को आपने बहुत नुचर किया हुआ है ठीक है आपने इन सारी चीज़ों को बहुत जादा M.A. दिया है ठीक है न वो करुना आपके भीतर वो इनुसिंस आपके भीतर वो दूसों के साथ कनेक्ट करने की शमता आप में वो कभी कम नहीं हुए कभी कम नहीं हुए It's just that आप अपने spiritual side के साथ साथ अपने materialistic life को भी बालेंस आउट करें आप spiritually जितना rich हो जितना abundant हो ठीक है आप जैसे अपने 5D में खुश रहते हो spiritual में ठीक है आपका vibration आपका higher self is like really high vibrate आप उस high vibrational energy को अपने physical body में आप transform करे हो ताके आपका physical reality भी उसी को mirror कर सके It's gonna be a reflection ठीक है सीधा reflection होगा अब बस अपने physical reality को 5D के साथ आप level up करें अब अब अगर लोगों को दिख रहा है कि आप बहुत abundant हो और अगर उसे वो trigger हो रहा है उन्हें अपनी बेवकूफिया आपके साथ उन्हें misbehave किया है तो अगर उन्हें rejected feel हो रहा है उन्हें jealous feel हो रहा है उन्हें जलिस्पील हो रहा है it's their issue it's not yours ठीक है उन्हें आपसे आपसे कुछ नहीं कर सकते ठीक है you will also realize divine feminine कि कहीं न कहीं वो आपके साथ वो सब कुछ करके निकल बाते ही क्योंकि कहीं न कहीं आपने उन्हें जगा दे रखी थी आप कहीं बार यह जानते समझते भी कि शायर उन्हें इरादे ठीक नहीं है और आप उन्हें पर रिलाई नहीं कर सकते हो फिर भी आप उनको हेल्प कर देते हैं यह बहुत गलत जो आप अपने साथ करे रहें ठीक है आप आप पुरी तरीके से अपने लिये कर रहे हो और उनके किसी भी टॉक्सिसिटी यह चोड़पंती को आप हवा नहीं दे रहे हो यू रियलाईज कि आप अप अपने लाइफ की खुद के माले को आप अपनी मरजी से बिना गिल्दी पील किये बिना पुरा पील किये आप अपने सेफटी के लिए अपने मेंटल हेल्थ के लिए 앪ने स्पिरिचल हेल्थ के लिए अपने फिसिकल हेल्थ के लिए अपने फाइनस की सेपटी के लिए अप बहुत स्ट्रोंग इंपलेटी के लिए यह होना हो करपो विसल्म स्ट्रोंग इंपल дело वो देखो आप किसी से चुड़ा करके अपना नहीं भड़े हो जहां पर आपका मन भड़ा हुआ है और आप गड़े महनत किक्माई रोग क्या चुडरो का है वह हो दूसरों का छीन के अपना भढ़ने की कोशच करें लिए अगर आपकी स्पिरिटी सिस्टम लिए वह और लेवल का है यह तो अच्छी बात है अगर आपकी प्रोटकर्टर्स पीस्पीरिट रयमस यि आप ये अपके devi सब्सकEST कर्के मरे दया पेफ़ लडाय लडते हैं कर दोसramते हैं यह अपको प्रोटेक्ट करने इससे उनके वहां पर तावल धंक करते हैं, हम निचेत कि और गॉढ़्फ। तो वो बंदा या वो बंदी आप और आप नहीं हो जिसके सर पे वो हाथ ऐसे फैरा कर तो उससे कुछ भी करवा सकते। ठीके, it's more like बहुत से जगाओं पे आपको पता नहीं चल रहा था कि आपको क्या करना चुछी। कहीं जगा पे आपको पता भी नहीं चल रहा था आप अभी वो गी रहते। ठीके, you felt that something was wrong but क्या था आपको समझ भी नहीं आता But now you know कि आप इस सारी चीजों को मना कर सकते हो ठीके, आपने आपको प्रोटेक्ट कर सकते हो You are not allowing anyone to take advantage of you बिल्कुल भी नहीं कर जो ठीके ना, so the fact कि अब उनका पागलपन की आपको पर काम नहीं करका That they have no control over you कि आप अपनी मनमर्जी आपको पर नहीं चला सकते आपको ड़ा धंका करके आपको कमजोर नहीं कर सकते आपको मैनुप्लेट नहीं कर सकते आपको पाइदा नहीं उठा सकते यह फड़ी, like, they are fucking nobody ठीक है that is bringing in a lot of Tauor Memonies in Heile there is also a wave of realization, it's like उनहीं पता है क्योनिने क्या-क्या है but फिर भी यह तरीस्ष्टी तो जस्टिपाई उनके भीतर इतने घटिया पंथी इतना toxicity बगावन यह प्रावन इतना जलंता गुस्सा बगावना कि उनके जज्जमिंट को क्लाउट कर देता है इस रहे लो कि आप ये गुस्सा उनसे डिजर्फ नहीं करते हूं आपने हमेशे उन्हें प्यार सपोर्ट दिया है और उन्हें भी आप के लिए प्यार सपोर्ट एक्सेंड करना चाहिए इस रहे बत्व की एक्सेंड का म काऊंच करना देना मीनला सभी आपने तोक्सिती करेंजाएअ कले आपना आपना सारा तोक्सिटी आपका वा अपर डिर्क्पर देटकाइए क्वे 처 derivative एवर किया मुझे अडिक्शन है या मुझे बस मजे लेने है तो I will use you, I will abuse you. In fact, यहां पर कुछ ऐसे लोगों को भी आपने experience किया है, जिन्होंने आपके साथ toxic behave किया है अपर सीना चौड़ा करके वो घूमते रहें, like they have done everything perfect, क्योंकि उन्हें सपोर्ट करने वालों की कोई कमी नहीं, वो ऐसे ग्रूप में रहते हैं, जहां पर सारे के सारे नासिसिस भड़े परे हैं, सब मिल करके यह सब चूप अंती करते हैं, उन्हें आप से पता चला कि उनका तोकसिक हैं, जब आप में मना किया, आपसे पहले उन्हें जिन लोग को एक्सपरियंस किया, उन्हें उनको सब नौंसेंस करने दिया, but you said नहीं, this is not all right, आपने लिटरली, it's like nobody stood up to these people, but आपने लिटरली उनके आखों में आख खेडा करें, you are like, what is wrong with you, this was really nasty, you have to be mentally, emotionally, very weak, to take advantage of people like that, तुमने जब अभी यह कहा है, कितना घटिया है तुम्हें आईडिया भी नहीं ही है, यह तुम्हें लेस्पपासिट मनाता है, यह तुम्हें लेस्ट उपसे बनाता है, यह तुम्हें एक नीच प्तानी बनाता है, उन्हें आप से पता चला, कि वह कितना ही रॉक वो सिना करके नौन स्टॉप पादल पंदी किया जा रहे थे कोई रोकने वाला नहीं कोई रोकने वाला नहीं so you were the one जिसने actually उनके मुंके सामने आयना पकर के रख दिया से उनकी देखो अपने आपको किम कितने अगली हो तुमारा भीतर कितना कछरा भला पड़ा होगा है and they hate that they know you are like the first person जिसने actually उनके मुंके सामने आयना पकराने they want you to stay stuck but actually वो खुद वहां पर stuck है and आपको वहां पर नहीं जाने की ज़रवते you don't have to go there नहीं ज़रवत है वहां पर जाना okay yeah they are going through a lot of financial crisis probably आप उनके लिए प्रोवाइट करते थे आपके energy से वो आपके मदद से वो बहुत कुछ अपने life मैनिफेस्ट कर लेते थे but अब आपकी कोई positive energy मिल नहीं रही आपकी creativity वो चुरा नहीं पा रहे there are people around you who literally आपको देखते हैं and immediately उन्हीं चीज़ों को वो जा करके they just take it and they run with the information okay and जा करके show करने की कोशिश करते कि वो उनका original idea है okay it's like those copycat cheap bitches होते है जो actually divine masculine and divine feminine ke readings को सुनते हैं आपके लिए आपने चानल पर चिपका देए you can see evidently यह देख सकते हो कि जहां पर divine masculine and divine feminine ने कोई पोस डाला है social media पे immediately this copycat person ने इसके पहले तक उन्हें उसे इस बारे में कभी बात नहीं करना था उसे कोई idea नहीं था अचाने से divine masculine and divine feminine को पोस्ट को दे करके इधर वो पूरा का पूरा उसको copy paste कर देंगे ठीक है यह परी similar चीज़ों को पोस्ट है की कोशिश करेंगे they are just taking the information and putting it out there ठीक है saying की वो उनका लोगो दिखाने के लिए की oh I am the original one no bitch you are not the original one तुम चुरा चुरा कर की copy paste माले हो and it's not going to take you anywhere and then आप सोचोगे की तब इन लोगों के social media पे इतने followers कैसे आ जाते है देखो birds of feather flock together जो fake है वो fake पो ही चुनेंगे end of the day and जो original है वो original की तरफ ही move करेंगे अगर वो एक मुखोटे पहने इनसान के reality को अगर वो देख नहीं सकते that tells me कि उनके followers वो clarity lack करते है they don't know किसको follow करते है and they need a fucking reality check and जो automatically एक point की पात angels देख है कि देख लो तुम किसे follow up करेंगे तुम किसी अपना idol बान के चल गयो it's kind of funny कि आप कुछ डालते और immediately उन्हे भी वही चीज पोस्ट करना होता कभी कभी तो पूरा कपूरा उठा करके चुका देते the same stuff क्यों पेच इसके पहले तुम्हें इस बारे में कोई idea नहीं आया था कैसे आता तुम original नहीं हो तुम्हें वह चीजे चानी नहीं हुई थी वह तुम्हारे experience में भी नहीं है तुम probably abuser हो तुमने abuse किया है रची और बस आपने यह गलतियों को छुपाने के लिए अपने image को ठीक करने के लिए तुम यह nonsense करे भी ज़ाने को हो क्छमिक कहीं न कई अगति सी impact को परषान करने कい लिए उसे बुराद अपने आपको बहते दिखाने के लिए तुम यह आइन करऊ करो कहां तक जाओगे करो जब एक्सपोस होगे सब के सामने मैं तो ऐसे कुछ लोग को अलड़ी एक्सपोस कर चुक्यूँ आप लोग जो में इसा पहले से वो आप लगने हाथो हाथ इन लोग को पपड़ा था याद अन्देन लेवल सी ओ मुझे भी इसमिलर काइंड ओफ मैसेज मिल भी सकता है वो अपने एक्सपीरियंस से मैं पॉंटेंट को तयार की थी हुआ है नेखक इंपाथ को मैंने इक्सपीरियंस किया घ 행 मैं लिट्री अपने एक्सपीरियंस एं फोन प्वह को सब्डाइब्यु एव एज बनाइए मैं इन पर्स्थां में नन-stop अफने नाइफ में इन नदेनन एन पर इंप प्रिंशर इनमें उमें एक्सपीरियंस क्या है यह तुम्हें मैसेज़स चैनल नहीं हो सकते है इस तरीके से तुम्हें कॉपी-पेस्ट मा रहा है यहां कर आए इस इरिटेटिंग और वह मैसेज़स को भी कि इंफोमेशन को भी वह मैंनोफेक कर तो इन हो सबसे डिंजरॉस बात किया है कॉपी-पेस्ट मा रहे हो फाइन पर इंफोमेशन तो सही दो दो फैक कि वह फेक है वह गिल्टी है वह खुद नासिसिस्ट है खुद एनेजी वैंपायर है ठीक है और वह लिटरली इन आपको अपने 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 नसे ने दिखाएंगे रहे हैं बट उसके लिए आपको अपना फुन जलानी पी जरुवत ही है प्रसमें जरुख झाल भी जरुख झाल जरुआ है रहे है तो भी हुआ खुच सब्सक्राइंगें आपको क्नेक्शिस्ट इबाएंगें बेंस और र्भ चीच सोती हो बस भारे आपके बारे में ध्ये साड़ा इनपमेशन ल रहे हैं आपका चाहय तेश्छे क्या तु., यू टेश्डे-क्षैह यू बारे काण्द कर वा रहे हैं करवा रहे है다, कभी सामने नहीं से लि 화ल को इस इस दे गुडवाला एंची जिन्होंने आपको सपॉट किया है प्रभभी थोड़े बहुत आपको देखा है नोटिस किया है प्रभभी आपको समझ नहीं के लिए थोड़ा सा आगे पीचरी नहीं इन्फिमिशन ही खटा किया है और वो फॉर्स ताम दे लाइग वो दे सी ठीक है और वो फॉर्स तेक साथ खार एंची अपके पार सथ है क्लिक मैं हॉर्स वर्स इंबंधर करे मां व्योला थो Ó सिघ्ख्छे करन में wreck चार। ऑटो फॉर्स वॉर्स कर्थियर ना दीके मां एंचीशन थैस्टूर करे मैं दूरे थियर थी कॉस्डल में डेख्गे और किने position कि आपको कि आप रखेए उपने अपको कुछ वक्ते लिए, प्रणा सिंग रखेeg library पर जिनका आ रहा है, इनने लिए लोट भीछ aha ओव मुझी से क्विनकेशन उपाइब तर्म तर्टो Paul वाव, यफॉव साव्सीन ीड, डिशन आए चाहते हैं, कि आपके च्राइट चाहते है वहते ही इन यह नो पmost it was हम ऴधे पोटेंशे से हैं, कि लिए भी परवा बटेंशल्स के कहा, इन अबस्क्राइब को पड़ी है तेरा पैसा बरेगा, no this person is not trying to use you, वो बराबर like उन्हें जो लेवल का connection चाहिए था ना, they kind of know कि आपके साथ उन्हें वो इस connection को establish कर सकते, they feel a lot of attraction towards you आम एरे इस परसन का दिल बहुत जोरो से धरकता है जब वो आपको देखते है आपको लेकर के साथ, जो नेगटिव जब टॉक्सिक एनजिय का आपके आसे पास, प्रीज आपके आपके काह, प्रीज अटा मन तो ना, just do your reversals, ऑनकी पागलपनी आपके नहींटर नहीं रूपती नहीं, नोंस्टॉप बुडी नजर भो तो करते रहते हैं, don't lose your peace because of these people, जू सोशल मेडिया अपना वर्क प्लेस अपने आपको अपने घल को क्लेंज करो and keep moving forward ठीक है यह से हैं कि आपके आसपास पास ऐसा परसे में जिसमें confidence की कम ही है ठीक है and they hate the fact that you are very confident इस परसन को बुड़े बुड़े सपने आ रहे है and there is something about dreams okay इसके पहले के जो मैंने message post किया है उसके एक बड़ देखिएगा कि light workers, pay attention to your dreams उस पे आपके लिए कुछ messages हो सकते है ठीक है इस परसन को सपने आने बंद हो गए they want to see you या सपने के जरीयों आपको परिशान करना चाहते थे आपके energy में tap in करने की कोशिश कर रहे थे जब आप सो रहते हो आपके साथ कुछ करने की कोशिश कर रहे थे physically आपको अटाइक करने की कोशिश कर रहे थे इन में से कुछ के other half ठीक है आपका high level soulmate twin flame opportunities जून रहे आपके तरफ move करने का these people probably know that आपका एक other half है आपके life में true love है twin flame है high level soulmate connection है ये person आपके तरफ move कर रहे है ठीक है न आइंड वहां पर थोड़ा सा आपको देखने को मिल सकता है कि ये past वाली जो energy है ठीक है वो आपके लिए थोड़ा सा रुकावत creation की कोशिश कर सकते हैं लेकि वो चाहते हैं कि ओ वाव अच्छा देसेंग जो पास्ट वाली toxic energy है न वो आपके लिए प्रॉब्लम खरी करें इस परसिन को आने से आपके इस हाई लेवल सोल में को आने से वो रोपने की कोशिश कर उसके पहले वो अरेस्ट हो जाएंगे चाहते हैं वो युष्टा में वाव वार कर सके जिनके साथ उन्हें गलत किया तो वह लोग इस परसिन को आरेस्ट कर देख कर दो इस कार्मा हिटिंग धै न जिसके चलते आपके यह यह है लव इस तो पासाई है ताकि वह आपके पास आसे के आपका जो थू लव है ना वह आक्टिवली आप यह नो पॉसिबिलिटीज धून रहे ऑपरचुनिटीज धून रहे आपके आपसे मिलने काम तो आपके लाइफ में कोई क्रीपी इंसान हो सकता है कि जो टॉक्सिक है जिनमे इतना कॉन्फिटेन्स नहीं है कि वह आ गया करके आपसे बात करहें और at the same time there is your other half ठीक है जो बिल्कुल भी आपके टॉक्सिक को के तरख करागी है ये इसलिए आप पही ना कहीं आप को पता चलोग यह का आप है ये बहुत को छोग अपने आप कप आप आप केऊ पास आएंगे you will know, you will get to know about it they are saying that when you don't do your healing you don't reach at a level you can't connect with the other half because when we are the twins it's important that when you don't reach at a level you can't come together like that we have the change and we have understanding so there are two energies which are moving at the moment Divine Feminence one is from your past which is toxic which is trying to deal with your destiny and the other is that energy which is your destiny so you can feel both of them okay guys, I will take care of you and I will see you in the next video take care, bye bye